बाई और बैनों गंडे की अधिक पैदावर से किसानों का पैसा ना फसे इसका एक बहुत अच्छा तरीका है गंडे से इथेनॉल बनाये जाए और इसकी टेकनोलोजी कोई बहुत बड़ी एक्स्टराओर्डिनरी नहीं है बहुत असानी से इसका कारखान उपाख खड़ा किया जा सकता है और हमारे किसान तो खेत में ही गंडे से कैसे गुड बनाना कितनी आराम से खड़ा कर देते और बना भी देते हैं ये इथेनॉल वाला काम भी कोई ऐसा बड़ा नहीं है मशीन लगती है कारखाना बनाना पड़ता है लेकिन जैसे आप काम सरलता से करते हैं वो कारखाने वाला भी सरलता से कर सकता है और इसलिए इथेनॉल बन सकता है और हम इथेनॉल बनाने के इस बात को यहाँ बड़े-बड़े किसान नेता Agriculture Minister हो गए चीप Minister रहा करते थे Congress NCP के लोग अपने आपको किसान होने का दावा करते हैं लेकिन उनको गन्ने से इथेनौल बना कर भी आप अपनी आए बढ़ा सके इसकी Congress और उसके साथ योने कभी परवाई नहीं की उन्हें इस बारे में पता था पुरा ग्यान था लेकिन उन्होंने कभी सोचा नहीं कि अपने गन्ना किसानों को ये नई टेकनीक भी ला कर दें Congress NCP और उसके साथियों ने ऐसा क्यों किया ये भी आपके लिए जानना जरूरी है साथियों गन्ने से जो इथेनौल बनता है वो मिलाया जाता है पैट्रोल में लेकिन ये लोग जिस तरह के गोड़क धंदे से जुड़े थे अगर ये लोग पैट्रोल में जादा इथेनौल मिला से वाने लग जाते तो ये मलाई खा रहे थे वो कम हो जाती क्योंकि विदेशों से जो पैट्रोल खरीते हैं पहले इनोंने कोई इनकोई अपना इंतिजाम करके रखा था अगर पैट्रोल कम होता है तो इनकी मलाई भी बंद हो जाती है और इसलिए इनोंने इस तकनिक को यहां बढ़ने ही नहीं दिया चीनी मिलो में आपकी जिंदगी अठकी रही लेकिन इनोंने परवा नहीं की सोचिए इथे नौल बंने की वज़े से आपको गन्ने की उची किमत मिलती इनोंने ऐसा नहीं हो रही इथे नौल ब्लेंडिंग की वज़े से पैट्रोल की कम किमते कम होती है उन्होंने ये भी नहीं होने दिया इथे नौल की वज़े से पदूशन कम होता परियावरन की रक्षा होती है उन्होंने ये भी नहीं होने दिया इथे नौल की वज़े से देश तेल के आयात पर जो खर्च करता है उसमें भी कमी आती लेकिन उन्होंने ऐसा भी नहीं होने दिया ये विदे से मिलने वाली मलाई खाते रहे बड़ी बड़ी विदे सी कंपनियों का हिच साते रहे लेकिन यहां के गन्ना किसानों की परवान नहीं की साथियों 2014 में जब आपने एक मजबूत सरकार बनाई तब हमने इथेनॉल पर नए सिरे से काम शुरू किया परणाद यह हुआ कि 5 साल पहले जहां देश में सिरफ 40 करोर लीटर इथेनॉल बनता था अब 140 करोर लीटर से ज़्यादा इथेनॉल हम सप्लाई कर रहे हैं जो गाडियों में उप्यों किया जाता है इथेनॉल ब्लेंडिंग के ओध्यान में रखते हुए देश बर में प्लांट भी लगाए जा रहे हैं और गाडियों को भी तैयारिया की जा रही है देश बर में दरजन पर रिफाइंडरी बनाने का काम चल रहा है यहां दंदूर बार में भी एक यूनिक लगाई गई है इन सब प्रयासों से सबसे ज़्यादा लाब गन्ना किसानों को ही होगा